परिस ओलम्पिक में भारत को छे पदक मिले लेकिन इसमें से एक पदक ऐसा है जिसके साथ भारत की गरीमा बहुत खास जुड़ी हुई है यानि के वो ऐसा पदक है जिसे भारतिये खेलों में एतिहासी कहा जाता है जी होकी की बात कर रहा हुँ है स्वन्णी यूप था लेकिन टोक्यो के बाद पैरिस में कांसे पदक के साथ भारती होकी टियम लोटी है और उनमें से कुछ ऐसे खिलाडी है जो दूसरी बार उस कांसे पदक को लेकर पोडियम पर गए थे उनमें से एक है सीनर खिलाडी मंदीप सिंग और जलंधर एक होकी की जो गड़ बना है वहां से वो बिलॉंग करते हैं हम उनके घर पे मौझूद है मेरे साथ मंदीप है बहुत बहुत स्वागत है मंदीप थेंक्यू जूमा जी पहले मैं ये मेडल एक बार दिखा दूँ थोड़ा सा शायद मैं कहूंगा कि इसको आपको नीचे करना पड़ेगा ये बिल्कुल सजाय हुआ है ये वो कांसे बदक है जो भारती होकी को लगातार दूसरी बार उलंपिक में मिला है और मंदीप दूसरी बार लगातार पोडियम पे जो ये कांसे बदक लेने गए मंदीप टोकियो और पैरिस इन आठ सालों में भारती होकी ने बहुत उतार चड़ाव देखा और फाइनली 41 साल बदम टोकियो में लाए थे और ये बैक टू बैक मेडल है कलर बदलने के कोशिश थी लेकिन कम से कम पदक के साथ वापिस आये हैं कितना बड़ा सुकून है बिल्कुल जी बहुत प्राउड फिल कर रहे हैं क्योंकि बैक टू बैक मेडल जी तना बहुत बड़ी बात होती है इंडिया के लिए और बिल्कुल जी जैसे आपने का कि कलर चेंज हमारी वो पूरी ट्राई थी जैसे देखा गया कि बैस हो की खेले हम जे अलम्पिक में और सेमी फाल में थोड़ा सा हर्ट हुए हम जैसे की कलर चेंज कहना था बर स्टिल सारे लड़कों का बलीब था एक उपर और यही बोल जोजर बारा से लेके अगर मैं चॉबिस तक का करियर देखूं जो आपने पीछे मुड़कर नहीं देखा और उन खिलाडियों में से हैं जो दो लंपिक मैडलिस्ट है इस पैरिस में आप उन चुनिंदा खिलाडियों में से जिनके कंदों पर जाना भार था क्योंकि यंग और एक्सपिरिंस का मिक्स कम्बिनेशन था बिल्कुल जी वर्ट हम ने यही डिसाइड किया था कि जब हम पूई भी आपना बहस्त हूं जो साथ में मेरे इस खेलते हैं उनको मैं हल्प करूं तो आइफ तिंक हमारे लिए एक अच्छी चीज थी और 2012 से लेकर अभी तक का सफर अच्छा रहा है, बहुत हाड़वर किया है, बहुत कंट्री के लिए मैडर बॉर्स जीते हैं, तो बहुत प्राइफिल कर रहा है। पहले मैच से ही जब पैला मैच होता है किसी बी ओलम्टिक जैसे टॉर्नमेंट का तो वहाँ जब शुरुआ थी उसके बाद ऑस्टेलिया को जब रहाया और क्वाडर फाइनल खेला मुझे लगता वो टर्निंग पाइंट शुरू हो गया था। बिल्कुल देखो जब मेज़र टॉर्नमन खेलने जाते तो आपका सबसे पहला मैच बहुत ज्यादा जरूरी होता है जीतना तो स्टेप बाइस टेप फिर अच्छा जाता है तो जब हम पहला मैच जीते रहे बेल्जियम में लूज किया बट स्टिल चेन अप करके हम जब लड़के को तो हमारा यही मक्स का कोई बानी एक बंदा लेस्बी है तो हमें खेलना है उसके लिए खेलना है और खेलना है और दिखाना है कि हाँ होकी है कुछ तो फाइनली वह हम दस प्लेयर से खेले हैं 43 मेंट आई थिंक तो वह मैच जीते हैं अश्यूट पे बहुत तो वह मुझे लगा कि टीम का जो शौर हाई कर गया वची बिलकुल जी क्योंकि जब उनको रेड कार्ड हुआ तो आई थिंक सभी लड़कों ने बहुत जादा एक दूसरे के उपर हलाशरी दी कि कोई बार निक जो हो गया हो गया अपने हमने अपनी गेम खेलने हैं डिफ तो आई थिंक बहुत कम गया है क्योंकि अगर टैक पे जाते तो पीछे कुछ भी हो सकता था तो बहुत बड़ी बात है एक बन्तिक में एक बंदे के साथ लेस खेलना तो आई थिंक वो प्राउड फिल है अमारे लिए अच्छा मंधीप एक बीच में जिकर सुनने कुआ थ जो हमारा लगता था कि हां मैंड होर हमें स्टोंग करना आइ तिंक वो वहां जाके हमने वो चीज बहुत ज्यादा है एक दिन के ग्रैप था कि तो आई थिंक हमने दो तीन दिन वहां रहे हैं उसके बाद हम फिर पांच दिन पहले हम अलम्पिंग जैसे आगे थे तो आई चisherd Day जब वापस आना कि हमें क्रेंसी वापस आनाए जब अमारी जो निभी थे रहना несे नहीं वापकर कर आना है तो वहमने बहुत डिफिकट्ड हा पांट कि फूटी जो होती है गास पकड़ पढ़के नीच आना डिंज्रेस था ऑन्कल भी तो बिस्ट ही हम्हारे तो ब यह क्यों नहीं कर सकते हैं तो वह काम आगी और वह माइड सेट था सभी प्लेयरों का वह एक स्ट्रोंग था मारा अच्छा यह ओलम्पिक में श्रीजेश का अंतिन था लास्ट था लंपिक मनप्रीथ हो श्रीजेश हो 4-4 लंपिक यह खेल चुके थे तो यह सही भी टीम था क तो हमें लास्ट मैच खेलना था उनको हमने पहले बोल दिया था हम आप पूरा जाएंगे और आपके लिए जिम विन करेंगे जैसे भी मर्जी क्योंकि अच्छे से वदाई देना चाहते थे उनको यह भी था कि जब आप लंपिक है पैरिस में तो उसके बाद सोशल मीडिय कि ऐसी बेजिति करना है यह फोतो हमें नहीं करते हैं तो उसके बाद फूरा बंद करतो एक तो kualnya जाना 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 हैं इस पार भी जही था था है तौ इस बार भी जहीता तो बोला जाना जाना एक पो ऐँभिघ अजा है बार मिली टोक्यो में जर्मनी को रागर ब्राउन जीता था वो रात बड़ी भारी थी प्लेरों पर बिल्कुल जी जब लास हम जीते थे जर्मनी से तो पूरा कॉंटिटेंस के साथ गये थे अगर देखा जाए इस बार भी हम फर्स कौर्टर ऐसे लग रहा था कि हम पूरा अ स्थ के बाद हमने मीटिंग की तो इक दूससरा को पूरा मोडिवेट किया नाहीं हम जन्री रहlike मेन पनी है अच्छे से निपना चिए और यह फिए 06 जी लिए जी आड़ा बिल्कुल जी ब Cubacoy चुन वी जो जो सुन्ते को पूछ रहा हूँ कि मैं सभी-जी ब्रॉणाय ऌ पिल्कुल हमारे लिए लग्की जैम था और सिद्धु मोस वाले के गाने हम सुनते हैं तीम में शरारती है कोन है तीम में शरारती तो I think कि आपको फूरा स्टोंग फोक्स के साथ रहना पड़ता है तो नॉर्मल जब ऑफ फिल्ड है अभी के साथ अची बॉंडिंग है उसकी तो अची बात है कोई ऐसा किसा शेयर करना चाहेंगे जो बड़ा लाइट मूड का हो कि टीम कहीं बड़ टैंसमॉल होती है तो किसी ना के कुछ ऐसा पंजाबी स्टैल में जोक सुना दिया कुछ कह दिया कि टीम हस पड़ी कुछ ऐसा शेयर करना चाहें यह ऐसे नॉर्मल शेयर तो नहीं बट यहागी है एक दूसरे का साथ हसी मजाग हम करते हैं जब भी कोई बाद होती है अभी जैसे अगर हम हारे भी हैं अपना जर्मीन के साथ तो उस दिन तो चलो बहुत ज़रा सहर से नेक्स टेज जब हमने जो आपको पताया कि हमने बात की है मोटिबेट एक दूसरे की है उसके बाद भी हसी मजा की समयर रखो फेस पे जितना आप समयर रखोगे आप अपना बहस दोगे चाहँ को जब मैडल आ गया हालांकि उस मैच में भी स्पें ने ने लास्ट में बैक टूबैक पीसी ली है जब वो विसल बजी तो उसके बाद इतना अच्छा ने गया बट स्टिल हमने अपनी फाइड की पीसी बिनाए गोल से निकलें उसको जब लास्ट सेकेंड आया तो बस उपर उपर देखके हाँ जोड़े है उपर वाले को थेंक इस हो मच किया उनका की फाइनली हमें जे मैडल मिला तो उस रात तो सोने बहें बिल्कुल नहीं सोय उसकरा तो सोय नहीं एक दो गंटे सोय अगर सोय है तो बस मैड़ के साथ ही आज जी तो मैड़ के साथ ही सारे सोय है जी जी तो आगे अब होकी को क्या देखते हैं कि कलर बदले का तो शायद क्रिकेट जैसा स्वागत होता ये बात मैंने कहीं से पूछ अपनी होकी की लेगसी को ऊपर बढ़ाया है स्टेप बैस्टेप मैडल लेके आ रहे हैं तो ऐसे ही है कि जो जनरेशन है अभी आने वाली उनको मैं जही बोलूगा होकी उठाओ उसको प्यार करो उसके साथ खेलो और अपना मन लगा के हाड़ वर करो और एक एम जो बोलूगा कि जैसे अलम्पिक भी अगर चलो होगी मैडल आ गया बट उसके बाद भी आप होकी को सारी स्पोर्स को एक उपकल रखोगे तो आई थिंक जो प्लेयर्स हैं और हाड़ वर करने का उनको मौका मिलेगा और उनके मन में रहेगा कि हमने और मैडल जीतने हैं जैसे आगे मैचिस आ रहे हैं उसके उपर अपना और बहस देना है तो जी चीज आई थिंक पर सभी के लिए होने चाहिए हैं खेल गाओ में क्योंकि जब भारते दूसरे खिलाड़े भी आपको मिलते हैं चाहे निरज हो या और गोई हो तो उनका रिस्पॉंस कहा रहा रहा था बहुत अच्छा रहता है निरज बाई के साथ तो अच्छा है बहुत क्योंकि जब मिलते हैं मलगी इतना अच्छा नेचर है तो मज़ा आता है की जब मज़े अभी भी जाद है जब टोक्यो में मेरा मैडल आया था तो नेक्स दिन उनका इवन था तो उस दिन हम 11 बजए व और क्या खास आपको लगा इस ओलंपिंग में क्या सीखने को मिला अमन्दीब के लिए इतना एक्सपीरेंस है फिर भी कहते हैं कि हर दिन नया कुछ सीखने को इनसान मिलता है सीखने को में यही था जब हम पैरिस में गये थे तो हमारा में यही मोटीव था कि हमें मैडल लेना है तो जब हम प्रैक्टिस पे जाते थे वहां का कल्चर भी अच्छा है तो जब भी प्रैक्टिस पे जाते थे वहां जो लोग है तो यही था कि में यही टारगर था कि हमें म अब भी तो जैसे शबीस में गेम से कॉल्वन गेम में वर्ल्टकप इसमें अपना बेस्ट करना है पहले फिर स्ट्राप जाना है